Hello friends, aaj main aap sabhi ke sath Sindhi recipe share करने जा रही हूँ, जो न है रोटी न है पराठा, बहुत ही testy koki की recipe share करने जा रही हूँ। इतना टेस्टी और स्वादिष्ट ये बनकर के तैयार होगा कि आप खाने के बाद इसे बार-बार बनाना चाहेंगे। बिल्कुल सिंधी स्टाइल से बनाना बताऊंगी, तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। मेहनत मेरी अच्छी लगे तो मुझे सपोर्ट भी कीजिएगा। Welcome back to anshu ka pakwan. मैंने यहाँ पे ले लिया है Whole wheat flour, तो 2 cup मैंने यहाँ पे गेहूं का आटा लिया है। इसे गेहूं के आटे से ही बनाइएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बेसन, तो 2 बड़े चम्मच भर करके मैं यहाँ पे बेसन डाल दे रही हूँ। बेसन डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालिएगा, पर बेसन डालिएगा तो इसका स्वाद जो है ना वो दोगुना हो जाएगा। उसके बाद हमें यहाँ पे भर करके डाल लेना है देसी घी। तो मैं यहाँ पे 2 बड़े चम्मच देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप देसी घी नहीं डालना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, आप ऑयल के साथ भी बना सकते हैं, पर ट्रेडिशनल तरीके से बनाना बता रही हूँ तो यहाँ पे घी का ही इस्तेमाल कीजिएगा फ्रेंड्स। और इसे अच्छी तरह से घी को आटा के साथ हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो 2 से 3 मिनट अच्छी तरह से मसलते हुए आप यहाँ पर आटा को अच्छे से घी के साथ मिक्स कर लीजिएगा। अब हमें इसमें कुछ स्पाइसेस डाल लेने हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डाल ली हूँ हाफ टी स्पून। हाफ टी स्पून हमें यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल लेना है, Turmeric powder. अब मैं यहाँ पे Black pepper powder ले ली हूँ, काली मिर्च का पाउडर, उसे भी हमें डाल लेना है। मैंने यहाँ पे अजवाइन और Kalonji ले लिया है, तो मेरे पास दोनों मिक्स थे इसीलिए मैंने दोनों का इस्तेमाल किया है। हाफ टी स्पून आप अजवाइन का ही इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे क्रश करके हमें अच्छी तरह से क्रश करने के बाद डाल देना है। और भर करके हमें यहाँ पे 1 छोटे चम्मच ज़ीरा ले लेना है। तो 1 से 2 चम्मच आप यहाँ पे ज़ीरा का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे 1.5 चम्मच ज़ीरा का इस्तेमाल किया है, क्योंकि ट्रेडिशनल तरीके से जीरे के साथ ये बनाई जाती है तभी वो स्वाद आता है। अब मैं यहाँ पे 1 चम्मच कसूरी मेथी को ड्राई रोस्ट कर ली हूँ और इसे क्रश करके मैं यहाँ पे डालूंगी। आप यहाँ पे कसूरी मेथी के बदले धनिया के पत्ते भी डाल सकते हैं, ये डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है। इसे भी मैं डालती हूँ। एक ग्रीन चिली मैंने ले लिया है, जिसे मैंने बिल्कुल इस तरह से बारीक बारीक चॉप करके डाल दिया है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ प्याज। तो एक मीडियम साइज़ का मैंने प्याज ले लिया है, जिसे मैंने बिल्कुल इसी तरह से बारीक कट कर लिया। देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल बारीक कट करके ही डालिएगा प्याज को। ट्रेडिशनल तरीके से इसी तरह से बनाई जाती है कोकी फ्रेंड्स, ट्रेडिशनली रेसिपी है। तो आप यहाँ पे प्याज और ज़ीरा को भरपूर मात्रा में इस्तेमाल कर सकते हैं। आप यहाँ पे 2 चम्मच भर के ज़ीरा डालिएगा और एक प्याज को बिल्कुल बारीक कट करके डालिएगा, तभी वो स्वाद आएगा आपकी इस कोकी में। और इसे आटा में डालने के बाद अच्छे से आपको मसल लेना है। अगर आप सफ़र के दौरान इसे बनाकर ले जाना चाहते हैं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं, पर घर में जब भी बनाइएगा तो इसमें प्याज ज़रूर डालिएगा। इसे अच्छे से हमें 2 से 3 मिनट मिक्स कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है। थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालिएगा और पानी डालकर अच्छी तरह से हमें इसे मिक्स कर लेना है। एक साथ पहले इकट्ठा कर लेना है। तो जैसे हम लोग पूरी पराठे का डो तैयार करते हैं ना फ्रेंड्स, वैसा डो हमें यहाँ पे बना करके तैयार नहीं करने हैं। तो चलिए मैं इसे अच्छी तरह से मसल करके इकट्ठा कर ली हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं अभी आपको दिखा रही हूँ, देख रहे हैं फ्रेंड्स। तो ज़्यादा हमें इसे मसल कर पूरी पराठे की तरह सॉफ्ट डो नहीं बनाना है। देखिए इसकी लेयर्स देखिए।
देख रहे हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल इसी तरह का डो हमें यहाँ पे बनाना है। ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाइएगा, थोड़ा सा इसका डो जो है ना वो हार्ड ही रहता है। अब हमें इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पे इसे मिक्स कर ली हूँ। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे इसे हमें रेस्ट पे नहीं छोड़ना है। इसे जैसे ही आप आटा को गूँथ लें उसके बाद इंस्टेंट ही आपको बना लेना है। तो आटा को हमें यहाँ पे रेस्ट पे रखने देने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए मैं इसमें से बॉल्स तोड़ लेती हूँ। बड़े बड़े साइज़ के हमें बॉल्स तोड़ने हैं। तो देखिए बिल्कुल इसी तरह से जैसे मैं भी आपको अपनी वीडियो में दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, बिल्कुल इसी तरह से ये कोकी बनाइएगा। बहुत ही टेस्टी, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से खस्ता बन करके तैयार होगी। तो चलिए मैं इसी तरह से सारे बॉल्स को तोड़ करके रेडी कर ले रही हूँ फ्रेंड्स। अगर आप सभी को मेरी मेहनत, मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को फ्रेंड ग्रुप्स में शेयर करना नहीं भूलिएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने लोई से देखिए पांच लोई बना करके आटा से तैयार कर लिया है। देख रहे हैं फ्रेंड्स, तो बिल्कुल इसी साइज़ का हमें बनाकर रेडी करनी है। अब चलिए नेक्स्ट प्रोसेस बनाना बता रही हूँ फ्रेंड्स। तो एक पैन को हमें गैस पे रख लेना है, फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिएगा। आप यहाँ पे नॉन स्टिक के बदले लोहे का तवा का इस्तेमाल करेंगे तो और भी अच्छी तरह से आप कोकी बना पाएंगे। तो पर मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक पैन का ही इस्तेमाल किया है, पर भारी तले का हमें यहाँ पे तवा का इस्तेमाल करना है। और सारी लोई को हमें यहाँ पे तवे पे डाल देना है और बल बस हमें हल्का सा एक से दो सेकंड के लिए इसे हमें सेकना है। बस इस तरह से जब ये स्पॉट्स ऊपर से आपको दिख रहे हैं ना, बस इतना ही स्पॉट्स इसमें आने चाहिए, इतने ही स्पॉट इसमें आएंगे। बिल्कुल फ्लेम को लो कर दीजिएगा। उलटते पलटते हुए हमें एक मिनट से डेढ़ मिनट लग जाएंगे इसे सेकने में, बस इतना ही सेकना है। चलिए सभी सिक्के तैयार हो चुके हैं, अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। इससे जो कोकी आपकी बनेगी ना वो बहुत ही अंदर से सॉफ्ट बनेगी और ऊपर से क्रिस्पी बनेगी। खाने के बाद बहुत ही टेस्टी लगती है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देख रहे हैं इसके स्पॉट्स, बस इतना ही हमें सेकना है। अब नेक्स्ट प्रोसेस कर लेते हैं। कोई भी इस तरह का चकला ले लीजिएगा, उस पर हमें डाल देना है एक लोई को। थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट कर दीजिएगा। बहुत ही हेल्दी लगती है ये खाने में। और सबसे एक ज़रूरी बात बताना चाहती हूँ फ्रेंड्स कि आप इसे जब बनाएंगे तो आपको सब्जी वगैरह बनाने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसे बना करके आप चाय के साथ भी खा सकते हैं, ब्रेकफास्ट में खाइए, या फिर आप बिना सब्जी बनाए हुए इसे दही या रायते के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसे पहले बेल करके आपको दिखा दे रही हूँ। देखिए बिल्कुल हल्के हाथों से थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करके इसे बेल लेना है। देख रहे हैं इसकी थिकनेस, देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल इसी तरह की हमें इसकी थिकनेस रखनी है। ना ज़्यादा मोटी रखिएगा और ना ज़्यादा पतली कीजिएगा, क्योंकि हमें इसे पतला नहीं रखना है। और साइड साइड से ये बिल्कुल प्रॉपर राउंड नहीं होंगे, थोड़े बहुत से ये क्रैक्स रहेंगे ही, तभी आप समझ पाइएगा कि परफेक्ट आपके डो तैयार हुए हैं। क्योंकि इसके डो में हमें लेयर्स वाइज निकलने चाहिए। जैसे मैंने अभी आपको अपने इस वीडियो में दिखाया है ना डो बना करके, बिल्कुल उसी तरह से आप डो बनाइएगा। और ये बिल्कुल रोटी की तरह प्लेन नहीं होती है, साइड से आपको दिख रहा होगा फ्रेंड्स, थोड़े बहुत इसमें क्रैक्स भी आ रहे हैं। तो चलिए इसी तरह से आप सारी कोकी को बना करके ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगती है फ्रेंड्स। तो देखिए, देख रहे हैं फ्रेंड्स, तो मैं दूसरा भी आपको बेल करके दिखा दी हूँ। तो चलिए अब इसे हमें सेक लेना है। तो मैंने फिर से तवा को गर्म कर लिया है। फ्लेम को आप यहाँ पे लो कर दीजिएगा। जैसे ही तवा गर्म हो जाए, लो मीडियम फ्लेम पे हमें इस कोकी को सेकना है, क्योंकि हमें इसे अंदर तक अच्छी तरह से पकाना है। तो फ्लेम को आप लो टू मीडियम रखिएगा। छः से सात मिनट आपको लग जाएंगे इस कोकी को लो टू मीडियम फ्लेम पे सेकने में। फ्लेम को हाई बिल्कुल मत कीजिएगा। ऊपर से आप यहाँ पे घी या बटर जो भी खाते होंगे उससे ग्रीस कर लीजिएगा बिल्कुल इसी तरह से। और इसे उलटते पलटते हुए हमें ऊपर से क्रिस्पी सेकना है। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा इस कोकी को बनाते समय फ्रेंड्स कि फ्लेम को हमें हाई नहीं रखना है। तो देख रहे हैं इसका कलर भी आपको देख रहे हैं, देखने को मिल रहा होगा फ्रेंड्स। देखिए कितना सुंदर धीरे धीरे इसका कलर भी चेंज हो रहा है ना, देख रहे हैं। तो इसी तरह से हल्के हल्के हाथों से हमें प्रेस देते हुए, जैसे स्पून की मदद से या स्पैचुला की मदद से इसे हल्के से आप प्रेस देते हुए सेकिएगा। दोनों साइड से अच्छे से उलटते पलटते हुए इसे बनाते समय जल्दबाजी नहीं कीजिएगा। अच्छी तरह से ये हमारे सिक चुके हैं, देख रहे हैं इसका कलर भी बहुत ही सुंदर आ चुका है। तो चलिए अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ प्लेट में। देखिए फ्रेंड्स, पास से देखिए, देख रहे हैं। तो चलिए अब मैं दूसरा भी इसी तरह से आपको शेक करके एक और दिखा देती हूँ, ताकि आप सभी को कोई कंफ्यूजन ना हो मेरी रेसिपी को बनाते समय। अगर मेरी रेसिपी में आपको बनाते समय कोई भी दिक्कत आए फ्रेंड्स, तो मुझसे कमेंट करके आप ज़रूर पूछ सकते हैं। तो कमेंट करके मुझसे ज़रूर पूछिएगा। तो देखिए इसी तरह से मैंने दोनों कोकी को सेक लिया है। तो चलिए ये कोकी हमारी बन करके तैयार हो चुकी है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना देखने में। अब आप इसे दही के साथ, रायता के साथ या फिर पिकल्स के साथ, अचार के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है। ऊपर से ये क्रिस्पी लगेगी और अंदर से बिल्कुल ही सॉफ्ट रहता है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। अगर रेसिपी पसंद आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ शेयर करना नहीं भूलिएगा। चलते मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.